और इस वक्त मेरे साथ ज्यादा जानकारी लिए सहयोगी पवन अटारिया मौजूद है। Ajmer में उनकी मौजूदगी है और Ajmer आपको सीधा लिए चलते हैं जहां से Vande Bharat Train की सौगात यहां पर दी गई है, हरी झंडी यहां पर दिखाई गई है और Ajmer से Vande bharat जो ट्रेन होगी वो वाया दिल्ली होते हुए पहुंचेगी चंडीगढ़। तो बड़ी सौगात यहां पर पवन अटारिया दी गई है। अब जानना चाहेंगे कि Ajmer वासी कितना उत्साहित हैं ये तोहफा पाकर, ये गिफ्ट पाकर प्रधानमंत्री मोदी की ओर से।
जी बिल्कुल मणि, देखिए आज का दिन भी बहुत ही स्वर्ण अक्षरों में दर्ज होगा, क्योंकि जब Ajmer से दिल्ली पहली Vande Bharat Train चला करती थी और आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अहमदाबाद से वर्चुअली Ajmer से चंडीगढ़ सीधे एक और Vande Bharat Train की सौगात Ajmer वासियों को दी है।
जी।
इससे जानकारी के बाद Ajmer वासियों में काफी खुशी का माहौल है और जैसा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वर्चुअली कार्यक्रम के तहत बताया, 2014 से पहले किस तरीके की रेल की व्यवस्था थी, यात्रियों को क्या सुविधाएं मिलती थी और 2014 के बाद किस तरीके की रेल यात्रियों को सुविधा मिल रही है। उन्होंने कहा 2014 के बाद से रेलवे स्टेशन पर हर एक आने वाले यात्री की सुरक्षा, उसकी व्यवस्था और सुगम यातायात को ध्यान में रखने के लिए प्रधानमंत्री और केंद्रीय मंत्री, रेलवे के केंद्रीय मंत्री उस ओर काम कर रहे हैं। और आज Ajmer के दो प्लेटफॉर्म पर एक स्टेशन एक उत्पाद की जो ओयो दुकान है वो खोली गई है, जहां पर Ajmer के जो Ajmer के जो पुष्कर के जो गुलाब से जो गुलकंद बनता है, जो आंवले की पैदावार होती है, उनके जो प्रोडक्ट है वो यहाँ पर बिकना शुरू हो गए हैं और अभी आज ही इसकी ओपनिंग हुई है। और अब ये कह सकते हैं कि Ajmer और पुष्कर के जो गुलकंद हैं और जो आंवले हैं और जो अलग-अलग उत्पाद हैं वो Ajmer के साथ-साथ अलग-अलग राज्यों में भी बिकेंगे। कुल मिलाकर Ajmer के प्रोडक्ट पूरे Rajasthan, पूरे भारत में जाएंगे। हमारे साथ में जो उन्होंने दुकान ली है उनसे बात कर लेते हैं। पुष्कर से हैं सुरेश जी। सुरेश जी, किस तरीके का ये प्रोडक्ट है और क्या आपको जानकारी मिली प्रधानमंत्री जी ने जो आज दुकान का आपकी ओपनिंग की है?
हमारे भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदी जी का मैं आभार व्यक्त करता हूं कि इन्होंने रेलवे प्लेटफॉर्म पर जो रोजगार देने का काम किया है, वन स्टेशन वन प्रोडक्ट, इसमें हमारा जो खुद का पर्सनल जो प्रोडक्ट है, कृष्णा के आंवला कैंडी है, गुलकंद है, हम गुलकंद भी बनाते हैं, आंवला कैंडी बनाते हैं, मुरब्बा बनाते हैं, और तो और हम गुलाब जल भी बनाते हैं, शरबत भी बनाते हैं। आज हमारे को पहले हमारे को बहुत मेहनत करनी पड़ती थी माल बेचने के लिए। आज हमारा रेलवे स्टेशन पर ओयो शॉपी खुलने के बाद में पूरे भारतवर्ष में हमारे प्रोडक्ट आ रहे हैं, हमारी सेल बढ़ रही है दिनों दिन। हमारे पास कईयों के फोन आते हैं, हम पार्सल की भी व्यवस्था करते हैं। ऐसे करके नरेंद्र भाई मोदी जी ने रेलवे के जरिए जो रोजगार देने का काम किया है, मैं उनका बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं। और अश्विनी जी वैष्णव साहब हैं हमारे रेलवे मंत्री जी, उनका भी आभार ज्ञापित करता हूं कि आपने जो रोजगार दिया है उससे हमारा क्या जनजीवन भी अच्छा चलेगा, हमारे खुशी की लहर है, हमारा प्रोडक्ट बढ़ रहा है, आए दिन हमारे रोजगारों में और भी बढ़ोतरी होगी।
सुरेश जी, ये कह सकते हैं आप पुष्कर और Ajmer के अलावा पूरे भारत देश में आपके प्रोडक्ट, Ajmer की जो कमल की पैदावार है, आंवले की पैदावार है, इनका अलग उत्पादन पूरे भारत में होगा।
और एकदम सर, हमारे हम क्या खुद गुलाब पैदा करते हैं, फिर गुलाब की खेती को तोड़ के फिर गुलाब से हम गुलकंद बनाते हैं, उसके द्वारा भी हम शरबत भी बनाते हैं। और ये आप देख रहे हैं गुलाब जल, ये गुलाब जल भी हम उसी गुलाब के फूल को पानी में डाल के उसको उबाल करके गुलाब जल बनाते हैं। और आंवला कैंडी आप देख रहे हैं, ये भी हमारी पर्सनल खेती है, उसके आंवले को तोड़ तोड़ के हम इकट्ठे करके आंवले फिर लेबर को रखते हैं, लेबर के द्वारा हम इसको आंवला कैंडी के रूप में देते हैं, जो आज हमारा श्री कृष्णा के नाम से पूरे भारतवर्ष में अच्छा नाम हो रहा है, अच्छी सेल बढ़ रही है, हमारे को अच्छा रोजगार मिला मोदी जी के जरिए।
बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थे सुरेश जी जिनको ये स्कॉपी दुकान मिली है और इनका कहना है कि जो पुष्कर में जो भी पैदावार होती है कमल की, आंवले की, अब वह पुष्कर और Ajmer में न रहकर पूरे भारत देश में मिलने की जो प्रोडक्ट ये बनाते हैं।
Thank you.
इसी तरीके से देखिए मणि, यहाँ पर स्टेशन पर जो Ajmer की विधायिका हैं अनीता बदेल जी और जनप्रतिनिधि थे, वो भी इस कार्यक्रम में मौजूद थे और सभी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जो संबोधन है उसको सुना और उसको सराहा और मोदी जी को धन्यवाद दिया, क्योंकि लगातार Ajmer को मोदी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा समय-समय पर अलग-अलग योजनाओं का लाभ दिया जा रहा है।
हम्म और एक और योजना का लाभ यहाँ प्रधानमंत्री मोदी की ओर से दिया गया है इस रूप में कि कई हजार करोड़ की यहाँ पर सौगात दी गई है देशवासियों को और इसी कड़ी में Rajasthan का नाम भी है, जहां पर Vande Bharat Train को हरी झंडी दिखाकर उन्होंने किया है रवाना।
यहाँ पर उन्होंने ये भी कहा।
शुक्रिया आपका पवन तमाम जानकारी के लिए।